अब देखो, आज हम लोग जिस इंस्ट्रूमेंट की बात करने जा रहे हैं वो हम बात करने जा रहे हैं TELESCOPE की। अब TELESCOPE होता क्या है, करता क्या है, उससे पहले उससे पहले हम लोग डिस्कस कर, करते हैं किसकी बात, आइस की बात, फिर साथ में हम लोग बात करते हैं वहां पे किसकी, मैग्नीफाइंग ग्लास की या फिर सिंपल माइक्रोस्कोप की। तो इससे पहले जो लेक्चर है उसमें हम आइस की बात कर चुके हैं, फिर वहां पे हम माइक्रोस्कोप की बात कर चुके हैं, और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्या, TELESCOPE. लेकिन TELESCOPE पढ़ने के पहले भले ही हम लोग आइस का लेक्चर देख चुके हैं, लेकिन तब भी मैं उस चीज को वहां पे थोड़ा सा क्या करने जा रहा हूं, ब्रश अप करने जा रहा हूं। अच्छा, अगर हम आइस की बात करें तो आइस में याद होगा वहां पे इस तरह से ये जो पार्ट था, ये पार्ट एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह वर्क करता है, या बेसिकली ये कॉन्वेक्स लेंस था, और ये जो पोर्शन था, ये पोर्शन वहां पे हमारा क्या था, रेटिना था। तो अभी हम लोग पढ़ने, देखो हमें बात करनी है TELESCOPE की, लेकिन उससे पहले हम लोग आइस का जो कॉन्सेप्ट है उसको थोड़ा सा फिर से क्या कर रहे हैं, ब्रश अप करने जा रहे हैं। तो वहां पे जब हम आइस की बात करते हैं तो आइस का जो आगे का पोर्शन होता है वो कॉन्वेक्स लेंस होता है, जिसकी फोकल लेंथ वहां पे क्या होती है, ये जो कॉन्वेक्स लेंस रहता है मसल से कनेक्टेड रहता है, और वो मसल उसकी फोकल लेंथ को क्या करती है, चेंज करती हैं, और जो भी ऑब्जेक्ट रहता है उसकी इमेज वो लोग कहां पे फॉर्म करती हैं, रेटिना पे फॉर्म करती हैं। रेटिना पे इमेज बनती है, फिर वहां पे क्या होते हैं, कुछ सेल्स होते हैं या कुछ सिग्नल्स होते हैं, वो सिग्नल्स हमारे ब्रेन पे जाते हैं और ब्रेन वहां पे फिर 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 ब्रेन हमारा उस इमेज को वहां पे क्या करता है, परसीव करता है। अब मैं अगर बोल रहा हूं कि ये मेरा आई का कॉन्वेक्स लेंस है, ये हो गई इसकी ऑप्टिकल सेंटर, और यहां पे हमने शो करी इसकी प्रिंसिपल एक्सिस। अब हमें मालूम है कि अगर हमने यहां पे अगर हमने यहां पे किसी एक ऑब्जेक्ट को लाके प्लेस किया, अगर मान लो यहां पे हमने किसी ऑब्जेक्ट को लाके प्लेस किया है और इस ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, एच है। यहां पे एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, एच है। अब यहां से कोई रे ड्रॉ करो, लाइट रे जो कहां से पास कर रही है, जो पास कर रही है इसके ऑप्टिकल सेंटर से, और हमें मालूम है कि जो लाइट रे इसके ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगी वो पास करेगी विदाउट एनी डेविएशन।
और होता क्या है, ये जो एंगल है, इस एंगल को हमने डिफाइन किया था थीटा, और उस थीटा को हमने नाम दिया था वहां पे विजुअल एंगल। तो होता क्या है, यहां से कोई लाइट रे आएगी, ऑप्टिकल सेंटर से पास कर जाएगी विदाउट एनी डेविएशन, और इस पूरे रीजन में यहां पे फिर हमारी क्या होगी, इमेज बनेगी। तो जो भी इमेज का साइज होता है, जो भी इमेज का साइज होता है वो किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है थीटा पे। और याद होगा थीटा को हम लोग वहां पे डिफाइन करते थे विजुअल एंगल। समझ में? अगर हम थीटा की बात करें तो थीटा को वहां पे हम डिफाइन करते थे विजुअल एंगल। तो वहां मैंने बोला था कि कोई भी चीज, किसी भी चीज को अगर हम आंख से देख रहे हैं तो वो चीज बड़ी दिखाई देगी या छोटी दिखाई देगी, वो किस पर डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है विजुअल एंगल पे। मान लो यही हमारी क्या थी, एक्सिस थी, और इस ऑब्जेक्ट को अब हम यहां पे लेके आ जाते हैं। तो ऑब्जेक्ट वही है, इस ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, एच। तो जो भी ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, एच है। अब यहां से अगर हम कोई रे डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो यहां से कोई लाइट रे होगी जो इस तरह से जा रही होगी। तो एक और लाइट रे ड्रॉ करो तुम वहां पे, जो अब ऐसे जा रही होगी वहां पे। अब इस लाइट रे ने जो एंगल फॉर्म किया है उसको बोल दो वहां पे थीटा डैश। अब ये जो लाइट रे यहां पे जा रही है वो कहीं यहां पे जाके मिलेगी कि नहीं मिलेगी? अब इसका मतलब है कि ऑब्जेक्ट की हाइट तो इतनी है, लेकिन इसकी इमेज जो बनेगी रेटिना पे वो केवल इतने रीजन में बनेगी नहीं बनेगी। इसका मतलब है कि जब हम आईज के थ्रू देखेंगे तो ऑब्जेक्ट की हाइट उतनी है, ऑब्जेक्ट की हाइट तो वही है, लेकिन जब इसको हम आंख के थ्रू देखेंगे तो हमें वो ऑब्जेक्ट क्या होगा, छोटा दिखाई देगा। तो कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो बड़ा दिखाई देगा या छोटा दिखाई देगा आंख से देखने पे, वो किस पर डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है विजुअल एंगल पे। अच्छा, ये जो डिस्टेंस होता है, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस हमारा क्या होता है, ये डिस्टेंस हमारा बहुत लार्ज होता है। जनरली ये डिस्टेंस मीटर में होते हैं। तो अगर मैं तुमसे बोल रहा हूं कि ये डिस्टेंस हमारा मान लो एक्स है, मान लो ये डिस्टेंस हमारा वहां पे एक्स है। तो अब बताओ अगर मैं विजुअल एंगल कैलकुलेट करने जाऊं तो टेन थीटा क्या होगा, टेन थीटा होगा एच अपॉन एक्स। अब एक्स क्या है, ज्यादा है, और एक्स अगर ज्यादा होगा तो ये एंगल स्मॉल होगा, और एंगल स्मॉल होगा तो ट्रिग्नोमेट्री में टेन थीटा थीटा हो जाता है। तो जो विजुअल एंगल होता है उसका फॉर्मूला होता है एच बाय एक्स, है कि नहीं। तो इस केस में जो भी विजुअल एंगल है वो हो जाएगा एच बाय एक्स। एक्स अगर बढ़ेगा, ये ध्यान रखना है, अब इस डायग्राम को देख लो, वहां पे एक्स अगर बढ़ेगा तो थीटा वहां पे घटेगा। यहां पे एक्स बढ़ गया, थीटा घट गया, और थीटा अगर घट गया तो इसका मतलब है कि इमेज हमें छोटी दिखाई देगी। तो ऑब्जेक्ट तो वही है, लेकिन उस ऑब्जेक्ट को जब हम आईज के थ्रू देखेंगे तो वो ऑब्जेक्ट हमें क्या होगा, छोटा नजर आ रहा होगा। तो कोई भी चीज बड़ी दिखाई देगी या छोटी दिखाई देगी वो डिपेंड कर रहा होगा किसके ऊपर, विजुअल एंगल के ऊपर। बताओ यहां तक सबको क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? अच्छा, अब किसी भी ऑब्जेक्ट को, अब किसी भी ऑब्जेक्ट को हम कितना बड़ा देख सकते हैं वो डिपेंड कर रहा है विजुअल एंगल पे। और हमें यह मालूम है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हम बिल्कुल आईज के क्लोज नहीं ला सकते। हमने आईज में पढ़ा है कि जो एक नॉर्मल पर्सन रहता है उसके लिए जो लीस्ट डिस्टेंस पॉसिबल होता है वो पॉसिबल होता है 25 सेंटीमीटर। अगर 25 सेंटीमीटर से दूर है कोई तब तो हम उसको देख पाएंगे, लेकिन 25 सेंटीमीटर से और पास लेके आओगे तो वो चीज जो रहती है वो चीज हमारी क्या कर जाती है, ब्लर कर जाती है। फिर हमारी आईज उस ऑब्जेक्ट को प्रॉपरली देख नहीं पाती है। और उसका रीजन वही है कि जो इमेज रहती है वो रेटिना पे बन नहीं पाती है। तो हमें यह मालूम है कि जो विजुअल एंगल रहेगा उसी पे डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट हमें बड़ा दिखाई दे रहा है या फिर क्या दिखाई दे रहा है, छोटा दिखाई दे रहा है। अच्छा, अब फिर से समझो इस चीज को जरा। ये हमारी आईज का कॉन्वेक्स लेंस था, ये हमारी आईज, यहां पे रेटिना, और ये हो गई इसकी प्रिंसिपल एक्सिस। अभी इससे पहले हमने क्या प्रूव किया कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को पास लेके आओगे आईज के पास, विजुअल एंगल बढ़ेगा, विजुअल एंगल बढ़ेगा तो इमेज का साइज भी बढ़ेगा, इमेज का साइज बढ़ेगा तो हमें वो ऑब्जेक्ट क्या होगी, बड़ी सी दिखाई देगी। अब हमें यह मालूम है कि जो भी ऑब्जेक्ट है उसको हम कितना क्लोज ला सकते हैं। तो किसी ऑब्जेक्ट को अगर हमें क्लोज लेके आना है तो ऑब्जेक्ट की हाइट अगर h है तो उस ऑब्जेक्ट को हम d distance तक पास ला सकते हैं, इससे ज्यादा पास नहीं ला सकते। अब यहां से कोई लाइट रे निकलेगी, यहां पे जाएगी और ये जो एंगल रहेगा, ये एंगल हो गया थीटा नॉट, ये एंगल हो गया थीटा नॉट। और बताओ ये हमारा मैक्सिमम विजुअल एंगल होगा कि नहीं होगा? अब इस रीजन में वहां पे क्या होगी, इमेज बन रही होगी वहां पे। तो हमें ये मालूम चल गया कि जो मैक्सिमम एंगल है, यहां पे जो मैक्सिमम एंगल हम बना सकते हैं किसी ऑब्जेक्ट के लिए, वो बना सकते हैं वहां पे एच बाय डी। देखो है कि नहीं? अब मान लो हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लो बोल रहे हैं पेन है, इस पेन की हाइट तो बहुत बड़ी है। अब मान लो इस पेन की जगह हमने एक राइस का ग्रेन यूज किया है, एक चावल का दाना यूज किया है, और चावल के दाने को हम क्या करना चाहते हैं, इसकी बड़ी इमेज देखना चाहते हैं, तो हम उसको पास लाते जाएंगे, पास लाते जाएंगे, लेकिन 25 से जो डी डिस्टेंस होता है उसकी वैल्यू कितनी थी, उसकी वैल्यू 25 सेंटीमीटर थी, इससे पास नहीं ला पाएंगे और फिर वो जो चावल का दाना रहेगा उसको हम और बड़ी इमेज नहीं देख पाते हैं। अब मान लो हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट पहले से ही बहुत छोटा है और हमें इसको बड़ी इमेज देखनी है, तो इसका मतलब है कि हमें इसका विजुअल एंगल बढ़ाना है। तो जितने भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, चाहे हम बात करें सिंपल माइक्रोस्कोप की, कंपाउंड माइक्रोस्कोप की, TELESCOPE की, तो ये सभी करते क्या हैं, ये सभी बेसिकली विजुअल एंगल को वहां पे क्या कर देते हैं, इंक्रीज करा देते हैं। क्लियर? तो जो विजुअल एंगल रहता है, विजुअल एंगल को बढ़ाने के लिए हम वहां पे क्या यूज करते हैं, हम वहां पे यूज करते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। अच्छा, उससे पहले एक चीज और समझो, जैसे मैं अगर तुमसे बोलता हूं कि हमारे पास दो पर्सन है, एक पर्सन ए है जिसकी हाइट 60 इंच है, दूसरा पर्सन बी है जिसकी हाइट 55 इंच है। ये जो 55 इंच वाला बंदा है वो 11 मीटर पे खड़ा हुआ है और जो 60 इंच वाला बंदा है वो 20 मीटर की दूरी पे खड़ा हुआ है। वैसे अगर मैं तुमसे बोलूं कि कौन सी चीज लंबी है तो तुम बोलोगे किसकी हाइट ज्यादा है, तो तुम बोलोगे ए पर्सन की हाइट ज्यादा है, बी पर्सन की हाइट क्या है, कम है। लेकिन अब मैं बोल रहा हूं कि अब इन दोनों पर्सन को हम नेकेड आई से देख रहे हैं। अब मैं अगर तुमसे पूछता हूं कि ए जो पर्सन है मेरी आईज से 20 मीटर डिस्टेंस पे है और बी जो पर्सन है वो मेरी आईज से 11 मीटर के डिस्टेंस पे है। अब मैं तुमसे पूछता हूं कि कौन सा हमें ज्यादा हाइट का दिखाई देगा या कौन हमें ज्यादा बड़ा दिखाई देगा। तो यहां पे रीजन क्या है, यहां पे जो विजुअल एंगल आएगा थीटा वन वो हो जाएगा 60 डिवाइडेड बाय 20, ये 3 होगा। और यहां पे अगर हम विजुअल एंगल की बात करें तो 55 बाय 11, बताओ ये 5 होगा कि नहीं होगा। तो वैसे अगर देखोगे तो 55 वाला छोटा है, 60 वाला बड़ा है, लेकिन चूंकि 55 वाला पास खड़ा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो बंदा रहेगा ये बंदा हमें टॉलर दिखाई देगा और 60 वाला हमें क्या होगा, शॉर्टर दिखाई देगा। और इसका रीजन वहां पे क्या है, विजुअल एंगल है। बताओ ये चीज क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई? अब मैंने तुमसे क्या बोला, मैंने तुमसे यहां पे बोला कि जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं ये इंस्ट्रूमेंट केवल विजुअल एंगल को बढ़ाते हैं। अगर हमारे पास एक चावल का दाना है तो वो चावल का दाना पहले से छोटा है और उसको हम आइस के पास लेके आ गए, 25 सेंटीमीटर पे लेके आ गए, लेकिन उससे बड़ी हम उसकी इमेज नहीं देख सकते। लेकिन अब मान लो चावल के दाने पे हमने कुछ लिखा हुआ है और उसको हम क्लियरली रीड करना चाहते हैं, तो हमें उसकी इमेज को बड़ा करना है और उसकी इमेज को बड़ा करने के लिए हमें इसको और पास में लाना पड़ेगा और और पास में लाएंगे तभी विजुअल एंगल वहां पे क्या होगा, बढ़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करते थे, उसके लिए वहां पे हम यूज करते थे माइक्रोस्कोप। तो याद होगा माइक्रोस्कोप क्या था, माइक्रोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो वहां पे ऑब्जेक्ट को क्या कर देता है, ऑब्जेक्ट की मैग्नीफाइड इमेज क्या करता है, फॉर्म करता है। तो बेसिकली जब हम बात करते हैं माइक्रोस्कोप की, तो माइक्रोस्कोप क्या है, माइक्रोस्कोप हमारा एक सिंपल सा कॉन्वेक्स लेंस है। तो ये हो गया हमारा एक सिंपल सा कॉन्वेक्स लेंस। अब ये जो माइक्रोस्कोप होता है बेसिकली एक सिंपल मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, और वो मैग्नीफाइंग ग्लास हम आईज के पास लेके आ गए और अब हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट को क्लोज लेके आ गए। अब ऑब्जेक्ट को उठा के हम यहां पे लेके आ गए, कितने डिस्टेंस पे लेके आ गए, तो अब ऑब्जेक्ट को हम एक्स डिस्टेंस पे लेके आ गए। बताओ अब अगर तुम एक्स डिस्टेंस पे लेके आए हो, अब अगर फिर से तुम ड्रॉ करोगे तो बताओ ये जो विजुअल एंगल है, मान लो ये एंगल अल्फा है, तो बताओ ये विजुअल एंगल बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया?
ये जो विजुअल एंगल है, ये विजुअल एंगल बढ़ गया। लेकिन अगर केवल हमारी आईज होती तो विजुअल एंगल बढ़ाने से कोई फायदा नहीं था, क्योंकि 25 सेंटीमीटर से और कम डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट को लेके आओगे तो हमारी आईज उसको प्रॉपर देख नहीं पाएगी। अब हमने कॉन्सेप्ट क्या यूज किया, हमने कॉन्सेप्ट वहां पे यूज किया था कि ये हमारा क्या है, एक कॉन्वेक्स लेंस है। और कॉन्वेक्स लेंस की प्रॉपर्टी क्या है, कॉन्वेक्स लेंस की प्रॉपर्टी होती है कि अगर मान लो कॉन्वेक्स लेंस का यहां कहीं फोकस है और यहां कहीं इसका क्या है, पोल है, तो वहां पे याद होगा फोकस और पोल के बीच में, अगर फोकस और पोल के बीच में अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को ले आए तो उस ऑब्जेक्ट की वो लेंस क्या करता है, वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है। तो ये तुम्हारा वहां पे क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब ये ऑब्जेक्ट मैग्नीफाइंग ग्लास के फोकस और पोल के बीच में है, तो अब क्या होगा, इसकी यहां पे वर्चुअल इमेज फॉर्म होगी और वो वर्चुअल इमेज डी के क्या होनी चाहिए, पीछे होनी चाहिए। तो इसको वहां पे इस तरह से, और यहां कहीं अब हमारी क्या हो गई, वर्चुअल इमेज फॉर्म हो गई। तो देखो ये क्या था, ये ऑब्जेक्ट था, इस लेंस ने क्या फॉर्म करी, इमेज, और ये इमेज अब इस आईज के लिए वहां पे क्या होगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगी। और इस ऑब्जेक्ट का, इस ऑब्जेक्ट का जो विजुअल एंगल है, बताओ इस ऑब्जेक्ट का विजुअल एंगल अल्फा है, और ये अल्फा अगर बढ़ गया तो इस ऑब्जेक्ट की अब जो इमेज रहेगी वो इस पूरे रीजन में दिखाई दे रही होगी। बताओ इसी कॉन्सेप्ट पे माइक्रोस्कोप वर्क करता है कि नहीं वर्क करता है। अच्छा, यहां पे वहां पे यह भी याद होगा, वहां पे हमने डिफाइन किया था मैग्नीफाइंग पावर, तो हम मैग्नीफाइंग पावर की बात भी कर ही लेते हैं। अब मैग्नीफाइंग पावर को हम क्या डिफाइन करते थे, मैग्नीफाइंग पावर को हम डिफाइन करते थे कि ये रेशो था, किसका रेशो था, ये रेशो था वहां पे थीटा बाय थीटा डैश का, थीटा बाय थीटा डैश बोल दो या फिर हम बोले इसको थीटा बाय थीटा नॉट। अब मैग्नीफाइंग पावर क्या है, मैग्नीफाइंग पावर बेसिकली रेशो है, और ये किसका रेशो है, ये रेशो है थीटा बाय थीटा नॉट का। थीटा क्या है, थीटा वहां पे वो विजुअल एंगल है, थीटा वहां पे वो विजुअल एंगल है जो इंस्ट्रूमेंट ने आईज पे फॉर्म किया है। तो यहां पे कितना एंगल फॉर्म किया है, अल्फा। और थीटा नॉट क्या है, थीटा नॉट वो विजुअल एंगल है जो ऑब्जेक्ट ने आईज पे फॉर्म किया है। जब ऑब्जेक्ट को हमने लीस्ट डिस्टेंस पे लाके प्लेस किया है तो थीटा नॉट की वैल्यू एच बाय डी है। ये डिस्टेंस अगर कितना है, एक्स है, तो अल्फा की वैल्यू चेक करो, वहां पे अल्फा की वैल्यू जो रहेगी, अच्छा ये डिस्टेंस तुम्हारा एक्स डैश मान लो, अल्फा की वैल्यू तुम्हें यहीं से मिल जाएगी। ये जो अल्फा रहेगा ये अल्फा हो जाएगा एच बाय एक्स, तो अल्फा अपॉन थीटा नॉट सबकी वैल्यू पुट कर दो, एच एच कैंसिल आउट होगा और चेक करो डी बाय एक्स, यही हमारा वहां पे मैग्निफिकेशन होगा कि नहीं होगा वहां पे। तो यहां पे अगर हम मैग्निफिकेशन की बात करेंगे तो वो हो जाएगा डी बाय एक्स। और ये रिजल्ट क्या बता रहा है, ये रिजल्ट बता रहा है कि एक्स अगर तुम घटाओगे, एक्स को और पास लेके आओगे तो विजुअल एंगल बढ़ेगा, विजुअल एंगल बढ़ेगा तो इमेज बढ़ेगी। और ये फॉर्मूला ही बता रहा है कि एक्स अगर घटेगा तो मैग्निफिकेशन बढ़ जाएगा, मैग्निफिकेशन बढ़ जाएगा, इसका मतलब है कि जो ऑब्जेक्ट रहेगी उसकी इमेज हमें और बड़ी दिखाई देगी। बताओ यही हमारा वहां पे माइक्रोस्कोप का कॉन्सेप्ट था कि नहीं था? तो इन सब कॉन्सेप्ट की हमें जरूरत पड़ती है किसमें, TELESCOPE के लिए, इसलिए हमने यहां पे इन सब चीजों की बात करी। हमें केवल क्या चीज की जरूरत, क्या चीज मालूम होनी चाहिए कि कोई भी चीज बड़ी दिखाई देगी या छोटी दिखाई देगी वो किस पर डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा विजुअल एंगल पे। दूसरा हमें याद रखना है मैग्नीफाइंग पावर को। मैग्नीफाइंग पावर को हम डिफाइन करते हैं theta by theta naught. Theta वहां पे क्या है, फाइनल एंगल है जो कि इंस्ट्रूमेंट ने आईज पे फॉर्म किया है, और थीटा नॉट वहां पे वो एंगल है जबकि ऑब्जेक्ट ने आईज पे फॉर्म किया है, जबकि हम उस ऑब्जेक्ट को नेकेड आई से क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। देखो है कि नहीं है? तो जो भी मैग्नीफाइंग पावर रहेगा वो हो जाएगा वहां पे कितना, थीटा बाय थीटा नॉट। ठीक है, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं किसकी, TELESCOPE की। तो जब भी हम TELESCOPE की बात करते हैं तो TELESCOPE के थ्रू हम किस चीज को देखने की कोशिश करते हैं, TELESCOPE के थ्रू हम देखने की कोशिश करते हैं किसको, मून को, प्लैनेट्स को, या फिर किसको, स्टार्स को। तो जब हम बात करते हैं वहां पे किसकी, मून्स की, प्लैनेट की, स्टार्स की, तो वो लाखों किलोमीटर के डिस्टेंस पे हैं, और वो जो डिस्टेंट, जो भी डिस्टेंस है, जो लार्ज डिस्टेंस पे मून है, स्टार है, उनको हम देखने के लिए TELESCOPE क्या करने जा रहे हैं, यूज करने जा रहे हैं। तो TELESCOPE करता क्या है, TELESCOPE के थ्रू हम दूर के ऑब्जेक्ट को देखने की कोशिश कर रहे हैं, और TELESCOPE कर क्या रहा है, TELESCOPE दो तरह से वर्क करता है। एक तो वो ऑब्जेक्ट को पास में लेके आता है, और दूसरा पास में लाने के बाद उसको क्या कर देता है, मैग्नीफाई कर देता है। क्लियर?
माइक्रोस्कोप क्या करता है? माइक्रोस्कोप सिंपली ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई कर देता है। और क्यों मैग्नीफाई कर देता है? तो ये चीज भी समझ लो, वहां पे हमने थ्योरी क्या यूज करी, वहां पे हमने थ्योरी यूज करी कि अगर हमारे पास कोई भी लेंस है, लेंस के वहां पे दो फोकस होते थे, तो मान लो ये फोकस F है, ये तुम्हारा पोल P है, और फोकस और पोल के बीच में अगर हमने किसी ऑब्जेक्ट को लाके प्लेस कर दिया और उसका आप रे डायग्राम ड्रॉ करोगे, तो रे डायग्राम कैसे ड्रॉ करोगे? एक रे ड्रॉ कर दो जो ऑप्टिकल सेंटर से पास कर दिए विदाउट एनी बेंडिंग, दूसरी रे ड्रॉ कर दो पैरेलल, पैरेलल रेस कहां पे मीट करेगी? वो मीट करेगी इसके फोकस पे। अब इन दोनों रेस को वहां पे एक्सटेंड कर दोगे तो यहां पे तुम्हारी क्या बन जाएगी, यहां पे तुम्हारी वर्चुअल इमेज बनेगी और साथ में ये इमेज वहां पे क्या होगी, एनलार्ज होगी। तो जो मैग्नीफाइंग लेंस रहता है वो इसी प्रिंसिपल पे वर्क करता है कि जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में होगा तभी उसकी बड़ी इमेज क्या होगी, बन पाएगी। और फोकस और पोल के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को हम फोकल लेंथ बोलते हैं। और ध्यान रखना है, जो लेंस मार्केट में अवेलेबल होते हैं उनकी फोकल लेंथ जनरली मीटर्स में होती है। अगर तुम देखोगे एक मीटर, दो मीटर, पचास सेंटीमीटर, ऐसी फोकल लेंथ के क्या होते हैं, लेंसेज अवेलेबल होते हैं। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में होगा तब तो मैग्नीफाइंग लेंस के थ्रू हम उसको क्या कर सकते हैं, बड़ा करके देख सकते हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि हम किसी मून को, किसी मून को मैग्नीफाइंग ग्लास से बड़ा करके क्यों नहीं देख सकते? तो आंसर क्या है, जो हम मैग्नीफाइंग ग्लास यूज करने जा रहे हैं उसकी फोकल लेंथ तो बहुत छोटी है, उसकी फोकल लेंथ सेंटीमीटर या मीटर में, और उतने डिस्टेंस के बीच में अगर मून होगा, उस डिस्टेंस के बीच में अगर मून होता तो मून हमें बड़ा होके दिखाई देता। इसलिए जब हम मैग्नीफाइंग लेंस यूज करते हैं तो उस समय कुछ होता नहीं है, मून जो रहता है वो छोटा सा ही एक ऑब्जेक्ट क्या होता है, दिखाई देता है। तो जब हम TELESCOPE की बात कर रहे हैं तो TELESCOPE में वहां पे जब हम TELESCOPE की बात कर रहे हैं तो TELESCOPE क्या कर रहा है, TELESCOPE पहले उसको पास लेके आएगा फिर इसको बड़ा करेगा। ये चीज क्लियर हुई कि हम एक सिंपल मैग्नीफाइंग ग्लास को क्यों नहीं यूज कर सकते हैं, क्योंकि सिंपल मैग्नीफाइंग ग्लास को यूज करेंगे तो वो फोकल लेंथ के अंदर ही नहीं होगा ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट अगर फोकल लेंथ के अंदर नहीं होगा तो उसकी बड़ी इमेज पॉसिबल ही नहीं है वहां पे। अब मैं इसको रे डायग्राम से भी तुम्हें एक्सप्लेन करता हूं यहाँ पे। जैसे देखो ये हो गया हमारा एक लेंस, ये हो गई प्रिंसिपल एक्सिस, और यहां पे हमारे पास एक मून है। समझने के लिए ऐसे ड्रॉ कर रहे हैं कि यहां पे एक मून है, यहां पे मून का पॉइंट है P, यहां पे मून का पॉइंट क्या है Q। अब हम क्या कर रहे हैं, P point से दो लाइट रे चला रहे हैं। भाई किसी पॉइंट की अगर हमें इमेज को लोकेट करना है, अगर हमें किसी पॉइंट की इमेज को लोकेट करना है तो मिनिमम दो रेस चाहिए। तो एक रे हमने ऐसी पास कराई वहां पे पोल से, जो पोल से जाएगी वो तो विदाउट एनी बेंडिंग क्या कर जाएगी, पास कर जाएगी। फिर यहां से हमने एक और रे चलाई। अब नोटिस करना, ये जो दो रेज रहेंगी वो दो रेज बताओ अप्रोक्सीमेटली पैरेलल दिखाई देगी नहीं दिखाई देगी? भाई मून की जब हम बात कर रहे हैं, मून तो लार्ज डिस्टेंस पे है, और मून अगर लार्ज डिस्टेंस पे है तो ये दो लाइट रे जो रहेगी वो अप्रोक्सीमेटली पैरेलल आएगी कि नहीं आएगी? अब मान लो ये जो लाइट रे आ रही है वो इसके फोकस पे आती है, यहां पे इसका फोकस है, और हमें रे डायग्राम में मालूम है कि कोई भी लाइट रे अगर फोकस से जा रही है तो वो आफ्टर रिफ्रैक्शन क्या होगी, पैरेलल हो जाएगी वहां पे। अब इस जगह दोनों लाइट रे वहां पे इंटरसेक्ट कर रही है, तो बताओ P की इमेज P dash यहां कहीं बनेगी कि नहीं बनेगी? Q already principal axis पे था, तो बताओ मून का साइज तो इतना बड़ा है, मून का साइज इतना बड़ा है, लेकिन जब हम मैग्नीफाइंग लेंस के थ्रू देखेंगे तो ये जो मून रहेगा इसका साइज बहुत ही छोटा होगा कि नहीं होगा आप? इसलिए हम सिंपल मैग्नीफाइंग ग्लास या लेंस के थ्रू मून को देख नहीं सकते। एक तो रीजन है छोटा दिखाई देगा, ये कैसी इमेज बन रही है, बन रही है वहां पे रियल और इन्वर्टेड। दूसरा रीजन मैंने क्या दिया, वो मून फोकल लेंथ में ही नहीं आ पाएगा। मून जब तक लेंस की फोकल लेंथ के अंदर नहीं आएगा तब तक उसकी बड़ी इमेज नहीं बन पाएगी। तो जो भी TELESCOPE रहता है, TELESCOPE में बेसिकली हम क्या करते हैं, दो कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं। एक जो कॉन्वेक्स लेंस रहता है उसको हम ऑब्जेक्टिव कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं, जो ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, और जो दूसरा कॉन्वेक्स लेंस रहता है वो आई के पास रहता है, उसको हम आई पीस बोलते हैं।
जो ऑब्जेक्टिव वाला लेंस रहता है उसका पर्पस क्या होता है? उसका पर्पस रहता है ऑब्जेक्ट को पास लेके आना। और आईपीस वाला जो लेंस रहता है उसका पर्पस रहता है कि अब उसको वहां पे क्या करना है, उस ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई करना है। तो अब नेक्स्ट डायग्राम में ड्रॉ कर रहा हूं वहां पे किसका, TELESCOPE के लिए। तो यहां पे मैं शो कर रहा हूं, ये हो गया अपना ऑब्जेक्टिव, ये अपना ऑब्जेक्टिव लेंस है, ये हो गई इसकी प्रिंसिपल एक्सिस। यहां कहीं ऑब्जेक्ट होगा। अब जो लाइट रे रहेगी, बताओ जो लाइट रे हम ड्रॉ करेंगे वो लाइट रे यहां पे हम पैरेलल ड्रॉ करेंगे नहीं ड्रॉ करेंगे? तो इस तरह से वहां पे लाइट रे शो करो। ये दोनों लाइट रे हमारी क्या हो रही है, पैरेलल आ रही है। तो एक लाइट रे ऐसी ड्रॉ कर दो पैरेलल। अब यहां पे हम समझने के लिए ये जो पॉइंट रहता है इस पॉइंट को हम मार्क कर देते हैं फोकस। अच्छा, ये जो लेंस रहेगा इसकी कुछ फोकल लेंथ रहेगी, इसको हम एफ नॉट बोलेंगे। तो एफ नॉट वहां पे क्या है, focal length of objective lens है। और फोकल लेंथ का मतलब होता है पोल और फोकस के बीच का डिस्टेंस वहां पे देखो है कि नहीं वहां पे। अब ये जो लाइट रे आएगी, ये लाइट रे तो पास कर गई विदाउट एनी बेंडिंग, है कि नहीं। फिर यहां से जो लाइट रे आएगी बताओ वो आफ्टर रिफ्रैक्शन पैरेलल हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी वहां पे। अब ध्यान ना, वहां पे P और Q हमने क्या नाम दिया था, तो वहां पे जो ऑब्जेक्ट था उसकी इमेज ये बने ही नहीं बनेगी। इस पॉइंट को बोल दो P, या ये P था और ये Q था, चेक कर लेना क्या था वहां पे। तो वहां पे जो ऑब्जेक्ट था उसकी इमेज यहां पे बन गई, इसको P डैश Q डैश बोल दो। अच्छा, ये जो एंगल बना, ये जो एंगल बना, इस एंगल को हमने वहां पे अल्फा बोला, ये एंगल भी क्या हो गया, अल्फा। अच्छा, अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या यूज करनी है यहाँ पे, यहां से जो लाइट रे आई, ये पैरेलल रेस थी, आफ्टर रिफ्रैक्शन कहां मीट करती है, वो मीट करती है उसके फोकस पे। तो ये जो डिस्टेंस रहेगा बताओ इसी को हम वहां पे एफ नॉट फोकल लेंथ बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? इसको मैं रब कर देता हूं। तो एफ नॉट वहां पे अगर ऑब्जेक्टिव, ये जो लेंस रहेगा ये टुवर्ड्स ऑब्जेक्टिव है, तो इसको हम ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं। अच्छा, कई बार ये भी पूछा जाता है कि ऑब्जेक्टिव लेंस की प्रॉपर्टी क्या है, तो ये चीज तुम्हें ध्यान रखनी है कि जो भी ऑब्जेक्टिव लेंस रहेगा, एक तो उसका एपर्चर बड़ा होना चाहिए। एपर्चर बड़ा होगा तो ज्यादा लाइट रेज एंटर करेगी, ज्यादा लाइट रेज एंटर करेगी तो इमेज उतनी हमें ब्राइट दिखाई देगी। तो एक तो एपर्चर ज्यादा होना चाहिए, दूसरा उसकी फोकल लेंथ भी वहां पे क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। अब फोकल लेंथ क्यों ज्यादा होनी चाहिए वो आगे हम वहां पे क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। अच्छा, अब इसके पास में हम क्या कर रहे हैं, इसके पास में हम क्या कर रहे हैं, एक और लेंस को लेके आ रहे हैं, क्योंकि क्या हुआ, जो ऑब्जेक्ट है उसको तो ये लेंस यहां पे क्या हो गया, पास लेके आ गया। अब ये जो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट दूसरे लेंस की फोकल लेंथ के अगर अंदर आ गया तब तो इसकी यहां पे क्या होगी, एक बड़ी सी इमेज फॉर्म हो जाएगी। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, एक और लेंस को लेके आ रहे हैं। ये लेंस मेरा वहां पे क्या होगा, आई पीस होगा, इसकी फोकल लेंथ वहां पे एफ ई होगी और इसी के कांटेक्ट में हमारी आईज होगी कि नहीं होगी, इस तरह से आईज है कि नहीं है वहां पे। अब बताओ यहां पे, यहां से इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करेगा। भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग ये जो डिस्टेंस रहता है, ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हम डिफाइन कर रहे हैं एल। और एल वहां पे क्या होती है, एल वहां पे TELESCOPE के ट्यूब की वहां पे क्या होती है, लेंथ होती है। ये जो लेंस रहेगा ये तो ऑब्जेक्ट की तरफ होगा, इस लेंस को हम क्या करते हैं, आगे पीछे करते हैं। और जब इस लेंस को हम आगे पीछे कर रहे होंगे या आगे लेके आ रहे होंगे तो आईज भी हमारी क्या होगी, आगे आ रही होगी। और आईज अगर आगे आएगी तो अब यहां पे एक लाइन ड्रॉ करो और बताओ जैसे जैसे ये आगे आएगा तो ये जो एंगल रहेगा इसको बोल दो बीटा। देखो है कि नहीं है वहां पे, इसको थोड़ा ऐसा कर दो वहां पे, दोनों तो पास में ही है ना, तो यहां से पास कराते हुए निकालो जरा।
अब यहां से पास करोगे तो ये वहां पे क्या होगा, बीटा हो जाएगा। तो होता क्या है, जब आई पीस को हम पास में लेके आते हैं तो हम बीटा विजुअल एंगल को बढ़ाते हैं। और बताओ विजुअल एंगल अगर बढ़ेगा तो यहां पे उसकी क्या बनेगी, इमेज बनेगी। और बताओ वो जो इमेज रहेगी वो इमेज वहां पे लार्ज होगी कि नहीं लार्ज होगी वहां पे? देखो इतना समझ में आया कि नहीं समझ में आया भाई? ये जो ऑब्जेक्ट है भाई, यहां पे जो ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज बन गई। अब ये इमेज इसके लिए क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब इस इमेज के यहां से हमने एक लाइन खींची तो ये जो विजुअल एंगल बना वो बीटा बना कि नहीं बना? तो फाइनली इंस्ट्रूमेंट ने हमारी आईज पे कितना एंगल फॉर्म किया, बीटा एंगल फॉर्म किया। हम बीटा एंगल को और बढ़ा सकते हैं, वो डिपेंड कर रहा है इस आई पीस को हम कितना पास लेके आ जाए वहां पे। अब मान लो ये डिस्टेंस हमारा अभी एफ ई है, मान लेते हैं। अब तुम ये बताओ मुझे यहां पे कि अगर कोई भी चीज फोकस पे होगी, अगर कोई भी चीज फोकस पे होगी तो उसकी इमेज कहां फॉर्म होगी? अगर ये ऑब्जेक्ट फोकस पे होगा तो इसकी इमेज इंफिनिटी पे फॉर्म होगी। तो रे डायग्राम तुम्हारा कुछ ऐसा होगा कि नहीं होगा? यहां से जो लाइट रे आ रही है, बताओ वो लाइट रे क्या होगी? यहां से जो लाइट रे आएगी फोकस से चल रही है, ये पैरेलल जा रही है तो पैरेलल जाएगी तो यहां पे इसके फोकस पे मीट करेगी कि नहीं मीट करेगी यहां पे इस लेंस के। अब इन दोनों रेस को अगर तुम एक्सटेंड करो तो बताओ ये जो इमेज रहेगी ये इमेज हमारी इंफिनिटी पे फॉर्म होगी कि नहीं होगी? भाई हम आईपीस को क्या कर रहे हैं, मूव करा रहे हैं, और एक पोजीशन ऐसी आ गई कि जो इस लेंस ने जो इमेज फॉर्म करी वो इसके लिए ऑब्जेक्ट थी, वो ऑब्जेक्ट इसके फोकस पे आ गई, और ऑब्जेक्ट अगर फोकस पे आ गया तो इमेज कहां बनेगी, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे बनेगी, इमेज हमारी बड़ी होगी। और इमेज अगर इनफाइनाइट डिस्टेंस पे बन रही है इसका मतलब है कि हमारी आईज पे स्ट्रेन कम है। जब इमेज, ये जो इमेज फॉर्म हुई है ये इमेज अगर आईपीस के फोकस पे है तो इसको हम नॉर्मल एडजस्टमेंट बोलते हैं। ये जो रहता है इसको हम बोलते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट, इसको हम बोलते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट ऑफ TELESCOPE. और जब नॉर्मल एडजस्टमेंट में होता है तो TELESCOPE की length F naught plus F E होती है। अच्छा, अगर हम बीटा की बात करें तो बताओ बीटा क्या है? बीटा वो विजुअल एंगल है जो इंस्ट्रूमेंट ने हमारी आईज पे फॉर्म किया है। बीटा को क्या बोलोगे? बीटा को बोलोगे पी डैश क्यू डैश।
बाय क्या हो जाएगा, एफ ई। सिमिलरली अगर हम अल्फा की बात करें तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी, अल्फा की वैल्यू हो जाएगी वहां पे P dash Q dash upon क्या हो जाएगा, एफ नॉट। अब यहां पे अगर हम बात करें मैग्नीफाइंग पावर की, तो मैग्नीफाइंग पावर क्या था, फाइनली वो एंगल जो इंस्ट्रूमेंट ने हमारी आईज पे सबस्टेंड किया है, बीटा। दूसरा क्या था, वो एंगल, वो एंगल जो कि ऑब्जेक्ट ने क्या किया है, हमारी आईज पे फॉर्म किया है जब उसको हम नेकेड आई से देख रहे हैं विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट। अब बताओ मून को हम कभी लीस्ट डिस्टेंस, लीस्ट डिस्टेंस 25 पे लाके तो देख नहीं सकते, तो इस केस में जब मून को हम नेकेड आई से देखेंगे तो बताओ बेसिकली यही एंगल अल्फा होगा कि नहीं होगा, जो हमारी आईज पे भी क्या होगा, बन रहा होगा। भाई यहां पे आईज को इमेजिन कर लो, आईज को इमेजिन करोगे तो अल्फा एंगल है जो नेकेड आई पे बन रहा होगा, तो मैग्निफिकेशन हो जाएगा बीटा बाय अल्फा। बीटा की वैल्यू पुट करो, अल्फा की वैल्यू पुट करो, तो रिजल्ट वहां पे क्या निकल के आता है, F naught by F E. तो ये नॉर्मल एडजस्टमेंट का केस है। अगर TELESCOPE नॉर्मल एडजस्टमेंट पे है तो हम बोलेंगे मैग्निफिकेशन आता है F naught by F E. अच्छा, अब ध्यान रखना है, ये एंगल और ये एंगल ऑपोजिट डायरेक्शन में मेजर किए गए हैं। ये अल्फा ऐसा है, बीटा ऐसा है, तो साइन अपनी तरफ से क्या लगाना है, नेगेटिव लगाना है। और इसको हम ऐसे ही समझ सकते हैं, ये ऑब्जेक्ट ऊपर था, इमेज वहां पे क्या बन गई, इन्वर्टेड बन गई, इसलिए हमें साइन क्या लगाना पड़ेगा, नेगेटिव लगाना पड़ेगा। तो जब भी हम मैग्निफिकेशन लिखेंगे उसका फॉर्मूला होगा minus F naught by F E. और ये रिजल्ट क्या बता रहा है, एफ नॉट ज्यादा होना चाहिए और एफ ई कम होना चाहिए। एफ नॉट जितना ज्यादा होगा मैग्निफिकेशन उतना ज्यादा होगा, एफ ई जितना कम होगा मैग्निफिकेशन उतना ही क्या होगा, बड़ा होगा। इसलिए हम बोलते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसकी फोकल लेंथ लार्ज होनी चाहिए, एपर्चर लार्ज होना चाहिए, और जो आईपीस वाला लेंस है उसकी फोकल लेंथ वहां पे क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए वहां पे। बताओ ये जो केस है ये केस नॉर्मल एडजस्टमेंट का है कि नहीं है? फिर वहां पे इसको हम रब करते हैं इतनी चीज को। अब ये समझो वहां पे कि भाई ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस तो और हम कम कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे कम करोगे बीटा की वैल्यू बढ़ेगी, बीटा की वैल्यू बढ़ेगी तो इमेज भी क्या होगी, और बढ़ेगी वहां पे।
बस होगा क्या, जो इमेज रहेगी वो इंफिनिटी पे ना बन के आगे आ रही होगी, और इमेज अगर आगे आएगी तो हमारी आँखों पे स्ट्रेन भी क्या होगा, और ज्यादा पड़ेगा। और हमें मालूम है कि मैक्सिमम जो विजुअल एंगल बन सकता है वो बन सकता है जब इमेज हमारी कहां पे चली जाए, इमेज आ जाए हमारी लीस्ट डिस्टेंस पे। तो यहां पे मान लो किसी टाइम पे आई पीस को और पास लेके आ गए और ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस एक्स कर दिया, और ये जो भी एक्स है, एक्स की वैल्यू एफ ई से छोटी है। तो अब बताओ एक्स लेके आ गए, यहां कहीं तुम्हारा क्या होगा, एफ ई हो जाएगा। अब हमें मालूम है कि ये ऑब्जेक्ट अगर फोकल लेंथ, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ गया तो अब इसकी इमेज क्या होगी, और बड़ी हो जाएगी वहां पे, है कि नहीं। कितना पास लेके आएंगे हम इसको, कहां तक पास ला सकते हैं, हम इसको पास ला सकते हैं जब तक कि इमेज इसकी कहां तक ना पहुंच जाए, डी डिस्टेंस तक, और पास नहीं ला सकते। तो यहां पे इन लाइट रेस को जब तुम वहां पे पीछे लेके जाओगे तो इस तरह से इमेज बन रही होगी, ये इमेज मैग्नीफाइड होगी, और ये इमेज कितने डिस्टेंस पे होगी, ये इमेज होगी एट अ डिस्टेंस डी पे। इससे पास, इससे और पास हम इमेज को नहीं ला सकते। देखो है कि नहीं है। अब इमेज अगर डी पे बन रही है इसका मतलब है कि उस टाइम पे आईज पे स्ट्रेन सबसे ज्यादा होगा। अब हमें क्या करना है, अब हमें यूज करना है वहां पे लेंस का फॉर्मूला। लेंस का फॉर्मूला क्या था, वन अपॉन एफ ई, इसके लिए बात कर रहे हैं। वन अपॉन एफ ई क्या होता है, one upon V minus one by U. बताओ इमेज कहां चाहिए, इमेज हमें चाहिए डी, साइन लेंगे माइनस, you कितना है माइनस, तो माइनस माइनस हो गया एक्स। तो अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में हो जाएगा वन बाय एक्स किसके बराबर, one by F E plus one by D के बराबर होगा कि नहीं होगा। अच्छा, अब यहां पे केवल क्या चेंज आएगा, अब मैं अगर बीटा की बात करूं तो वो हो जाएगा पी डैश क्यू डैश, इसको बीटा डैश बोल दो अब एंगल को, तो बीटा डैश जो रहेगा वो हो जाएगा P dash Q dash upon क्या हो गया एक्स। अब मैं अगर मैग्निफिकेशन की बात करूं तो मैग्निफिकेशन को अब यूज करो, वहां पे मैग्निफिकेशन हो जाएगा बीटा डैश बाय अल्फा, और बीटा डैश बाय अल्फा करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा एफ नॉट बाय एक्स। देखो है कि नहीं, और रिजल्ट वहां पे याद रखना है, इन्वर्टेड बन रहा है तो यहां पे साइन अपनी तरफ से क्या लगा देना है, नेगेटिव लगा देना है, तो मैग्निफिकेशन हो जाएगा minus F naught by X. अच्छा, अब एफ नॉट बाय एक्स चाहिए तो दोनों साइड एफ नॉट से मल्टीप्लाई कर दो, तो रिजल्ट हो जाएगा F naught by X F naught by F E plus F naught by D. अगले स्टेप में क्या होगा, एफ नॉट को बाहर निकालो, F naught by F E को, तो यहां पे रिजल्ट हो जाएगा one plus F E by D. देखो है कि नहीं है। तो इसी मैग्निफिकेशन को आगे हम लिख सकते हैं, साइन लगेगा यहां पे नेगेटिव, यहां पे भी नेगेटिव, तो ये हो जाएगा minus F naught by F E. देखो चेक करो सही लिखा नहीं लिखा, एफ नॉट से मल्टीप्लाई किया है, F naught by F E common लोगे तो रिजल्ट हो जाएगा one plus F E by D. और अगर हम लेंथ की बात करें तो लेंथ यहां पे हो जाएगा, ये डिस्टेंस एफ नॉट है प्लस वहां पे एक्स, और एक्स की वैल्यू क्या होगी तो यहां से चेक कर लो, एक्स की वैल्यू हो जाएगी F E into D upon, देखो चेक कर लेना ये वैल्यू इतनी आएगी कि नहीं आएगी। वहां पे जो भी लेंथ रहेगा, लेंथ हो जाएगा F naught plus X, X की वैल्यू हो जाएगी F E D upon F E plus D. यही हमारी वहां पे क्या होगी, पोजीशन होगी जहां पे आईज में स्ट्रेन क्या होगा, सबसे ज्यादा आ रहा होगा वहां पे, है कि नहीं। तो जब भी हम TELESCOPE की बात करते हैं, बेसिकली ये एस्ट्रोनॉमिकल TELESCOPE है। TELESCOPE भी देखोगे बहुत सारे शो करता है, एस्ट्रोनॉमिकल TELESCOPE, रिफ्लेक्टिव क्या, रिफ्लेक्टिंग TELESCOPE, गैलीलियो TELESCOPE. लेकिन मोस्टली जो बात करते हैं, मोस्टली बात करते हैं वहां पे किसकी, एस्ट्रोनॉमिकल TELESCOPE की। तो बेसिकली TELESCOPE का अगर तुम्हें एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो बाकी जो TELESCOPE हैं तुम उनकी वर्किंग भी समझ सकते हो। हमें केवल ये ध्यान रखना है कि TELESCOPE करता क्या है। TELESCOPE पहले पास लेके आता है और फिर उसको वहां पे क्या कर देता है, मैग्नीफाई कर देता है। अच्छा, IIT-JEE की बात करें तो एडवांस में टॉपिक है नहीं, जेई मेंस में क्वेश्चन आ सकता है लेकिन चांसेस बहुत कम होते हैं। लेकिन अगर बोर्ड की बात करें तो बोर्ड में इसकी वर्किंग फॉर्मूले पूछे जाते हैं। और अगर NEET की बात करें तो NEET के एग्जाम में तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से हर साल क्वेश्चन आता है। तो जितने भी लोग NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इसकी वर्किंग को एक बार देख लो और फिर इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल को सॉल्व करने की क्या करो, कोशिश करो। ठीक है नहीं ठीक है। तो इसको समझो एक बार बुक से और एक बार फिर से फॉर्मूले को डिराइव करने की कोशिश करो। तो नोट डाउन कर लो इसको वहां पे।
अब देखो, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं TELESCOPE की वर्किंग की। और मैंने क्या बोला था, TELESCOPE करता क्या है? TELESCOPE जो दूर का ऑब्जेक्ट है उसको एक तो पास लाता है और उसको वहां पे क्या करता है, मैग्नीफाई करता है, है कि नहीं। अब अगर मैं सिंपल सा एक माइक्रोस्कोप लूँ, सिंपल सा एक मैग्नीफाइंग ग्लास लें और उसके थ्रू अगर हम देखने की कोशिश करें तो हमें क्या दिखाई देगा, एक ब्लर सा ऑब्जेक्ट दिखाई देगा मून, और कुछ नहीं होगा वहाँ पे। देखो यही है कि नहीं वहाँ पे। अगर हम एक सिंपल सा मैग्नीफाइंग लेंस के थ्रू देखने की कोशिश करें तो हमें एक छोटा सा ब्लर सा मून दिखाई देगा। और अगर हम बात करें TELESCOPE की, तो TELESCOPE किस प्रिंसिपल पे वर्क कर रहा है? TELESCOPE वर्क कर रहा है दो कॉन्वेक्स लेंस के प्रिंसिपल पे। तो हमने एक कॉन्वेक्स लेंस लिया, उसके आगे एक और कॉन्वेक्स लेंस लगा दिया, और अब हम क्या कर रहे हैं, उसके थ्रू मून को देखने की कोशिश कर रहे हैं। देखो, ठीक है। और बेसिकली यहाँ पे इतना क्लियर नहीं दिखेगा क्योंकि फोकल लेंथ बहुत छोटी है। तो जो TELESCOPE रहता है बेसिकली वो दो कॉन्वेक्स लेंस पे वर्क करता है। एक जो कॉन्वेक्स लेंस रहता है वो पास लेके आता है ऑब्जेक्ट को, और दूसरा लेंस को वहाँ पे क्या करता है, मैग्नीफाई करता है। तो अगर तुम लोग देखोगे तो मून की ब्लर सी इमेज है पर बड़ी दिखाई दे रही है। और TELESCOPE यही करता है कि जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट रहता है उसको पास लेके आता है और उसको वहाँ पे क्या कर देता है, मैग्नीफाई कर देता है।